नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, लेखपाल भर्ती के जितने भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी एक बहुत ही अच्छी खबर निकल के आ रही है कि जल्द से जल्द जो है लेखपालों के 8000 पदों पे जो है भर्ती की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तो इस न्यूज़ को हम कवर करेंगे और इसके साथ ही लेखपाल से जुड़ा जो syllabus है उसको भी हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो अभ्यर्थी लेखपाल परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको किस प्रकार से अपनी तैयारी को जारी रखना है syllabus के अकॉर्डिंग। तो हम syllabus को भी इस वीडियो में कवर करेंगे जो लेखपाल भर्ती के लिए प्रस्तावित syllabus है। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आइए न्यूज़ को कवर कर लेते हैं। तो आप ये देख रहे हैं लेखपाल के 8000 पदों पर एक साथ भर्ती की तैयारी की जो प्रक्रिया है वह शुरू होने वाली है। यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रदेश में लेखपालों के 8000 रिक्त पदों पर भर्ती की तैयारी शुरू हो गई है। तीन चयन वर्ष में रिक्त पदों पर नए सिरे से एक साथ भर्ती की तैयारी, मतलब तीन चयन वर्षों मतलब पिछले तीन वर्ष के जितने भी पद खाली हैं उन सभी पदों पे जो है भर्ती की जाएगी लेखपालों की। यहाँ पे आप साफ-साफ देख रहे हैं तीन चयन वर्ष में रिक्त पदों पर नए सिरे से एक साथ भर्ती की तैयारी है। इसके लिए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी ने राजस्व परिषद से जून 2020 तक के रिक्त पदों की भर्ती का नया प्रस्ताव माना है। मतलब जून 2020 तक जितने भी रिक्त पद होंगे लेखपाल के, उन सभी पदों पे जो है लेखपाल की भर्ती निकाली जाएगी। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद जो राजस्व परिषद की आयुक्त एवं सचिव ने, मतलब जो है आप याद देखिएगा, राजस्व परिषद की आयुक्त एवं सचिव ने मंडलायुक्तों को एक सप्ताह में भर्ती प्रस्ताव उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। उसके बाद न्यूज में क्या बताया गया है, तो प्रदेश में राजस्व लेखपालों के 30,800 कुल 37 पद हैं। तो आप याद देखिएगा प्रदेश में टोटल राजस्व लेखपालों के 30,837 पद हैं, जिनमें से 8,000 से अधिक पद जो हैं खाली है तथा इन्हीं 8,000 खाली पदों पे जो है भर्ती की जाएगी लेखपालों की। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद आयोग ने इसका परीक्षण करने के बाद राजस्व परिषद को वर्ष 2017-18, 18-19 और 19-20 के रिक्त पदों का जिलावार भर्ती प्रस्ताव उपलब्ध कराने को कहा है। मतलब जल्द से जल्द जो 8000 पदों पे भर्ती निकाली जाएगी लेखपाल की, वो पिछले 3 वर्षों की जो खाली भर्तियां हैं, मतलब 3 वर्षों के पिछले जो रिक्त पद हैं उन सभी पदों पे भर्ती जल्द से जल्द निकाली जाएगी। तो ये छोटी सी न्यूज़ थी लेखपाल भर्ती अभ्यर्थियों के लिए। अब हम बात करेंगे syllabus की, लेखपाल का जो प्रस्तावित syllabus है उसके बारे में।
तो यहाँ पे लेखपाल का syllabus आपके सामने है। टोटल चार सेक्शन में लेखपाल का पेपर होगा। ये चार सेक्शन कौन-कौन से होंगे? सामान्य हिंदी का होगा, उसके बाद मैथमेटिक्स यानी गणित का होगा, सामान्य ज्ञान का होगा, उसके बाद ग्राम समाज और ग्राम विकास। टोटल चार सेक्शन में लेखपाल का पेपर होगा। प्रत्येक सेक्शन से 25 प्रश्न पूछे जाएंगे 25 नंबर के, तथा टोटल प्रश्नों की जो संख्या होगी वो टोटल 100 होगी। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। सामान्य हिंदी, मैथमेटिक्स, जनरल नॉलेज और ग्राम समाज और विकास के मिला के टोटल 100 प्रश्न जो है लेखपाल भर्ती परीक्षा में पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न जो होंगे समान होंगे, मतलब जनरल हिंदी के 25 प्रश्न, मैथमेटिक्स के 25 प्रश्न, जनरल नॉलेज के प्रसिद्ध 25 प्रश्न और ग्राम समाज और विकास के 25 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अब syllabus में क्या-क्या पढ़ना है आपको ये भी देख लीजिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सामान्य हिंदी और सामान्य ज्ञान में आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो सामान्य हिंदी में आपको पढ़ना है व्याकरण हो गया, उसके बाद शब्द अर्थ प्रयोग मतलब शब्दों का प्रयोग हो गया, शब्द अर्थ हो गया, रस हो गया, अलंकार हो गया, समास हो गया। उसके बाद आपको सामान्य ज्ञान में यानी कि जनरल नॉलेज में क्या पढ़ना है, तो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के जो वर्तमान मामले होंगे उनको पढ़ना है। भारतीय भारतीय इतिहास के बारे में पढ़ना है आपको। उसके बाद स्वतंत्रता जो आंदोलन हमारा हुआ था इसके बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद इंडियन पॉलिटी और इकोनॉमिक्स सेक्शन से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे लेखपाल में, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद सामान्य हिंदी में आपको अलंकार हो गया, समास, पर्यायवाची, विलोम शब्द, तत्सम तद्भव, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, शब्द निर्माण, लोकोक्तियां एवं मुहावरे और वर्तनी। तो ये सभी syllabus किसका है, तो सामान्य हिंदी का, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। वहीं सामान्य ज्ञान का मैंने क्या बताया था, भारतीय राजनीति और अर्थशास्त्र के अलावा भूगोल और जनसंख्या से प्रश्न बनेंगे। उसके बाद सामान्य जीवन के परिप्रेक्ष्य से विशेष रूप से दैनिक जीवन में होने वाली घटनाओं के प्रश्न यानी कि करंट अफेयर्स की यहाँ पे बात हो रही है। करंट अफेयर्स से भी प्रश्न पूछे जाएंगे आपके लेखपाल भर्ती परीक्षा में। उसके बाद भारतीय इतिहास में आपको क्या करना है, वित्त मतलब फोकस होगा वित्तीय, सामाजिक और आर्थिक राजनीतिक दलों के ज्ञान पर। उसके बाद भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के तहत भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की प्रकृति और विशेषताओं के बारे में आपको ज्ञान होना चाहिए। उसके बाद राष्ट्रवाद का उदय और स्वतंत्रता प्राप्त करने की मतलब स्वतंत्रता प्राप्त करने की अपेक्षा की जाती है, मतलब स्वतंत्रता और राष्ट्रवाद के उदय से जो नॉलेज है वो आपके दिमाग में होना चाहिए। यहाँ से भी आपके एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं सामान्य हिंदी में वाक्य, वाक्य संशोधन, उसके बाद संधि, लिंग, वचन, कारक, त्रुटि से संबंधित और अनेकार्थी शब्द भी पूछे जाएंगे। और वहीं सामान्य ज्ञान के सेक्शन में आपको पढ़ना होगा विश्व भूगोल में भारत, आर्थिक और सामाजिक जनसांख्यिकी मुद्दों के शारीरिक और पारिस्थितिकी के बारे में केवल सामान्य ज्ञान का परीक्षण किया जाएगा। तो विश्व भूगोल से भी प्रश्न लेखपाल में पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे syllabus हमने कवर किया किसका, सामान्य हिंदी और सामान्य ज्ञान का। अब हम बात करेंगे गणित और किसकी, तो ग्राम समाज और विकास की। तो गणित में आपको क्या क्या पढ़ना है, संख्या पद्धति, प्रतिशत, लाभ हानि, सांख्यिकी तथ्यों का वर्गीकरण, उसके बाद आवृत्ति, आवृत्ति वितरण, सारणीकरण, संचयी आवृत्ति। तो ये सभी मैथ के syllabus हैं और मैथ में आपको पढ़ना है। चार्ट भी पूछा जाएगा, pie chart, histogram, frequency, polygon. उसके बाद आपसे पूछा जाएगा केंद्रीय माप, समानांतर माध्य और समानांतर मोड। इसके बाद ज्योमेट्री से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो ज्योमेट्री का भी सेक्शन आप तैयार कर लीजिएगा, जैसे त्रिभुज और पाइथागोरस प्रमेय, आयताकार स्क्वायर, ट्रेपेजियम। तो ये सभी जो हैं ज्यामिति से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसके बाद बीजगणित से भी प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, तो बीजगणित भी आप तैयार कर लीजिएगा, जैसे एलसीएम एचसीएफ हो गया, तो ये सभी भी पूछे जाएंगे आपके लेखपाल की परीक्षा में। इसके बाद जो आपका ग्राम समाज और विकास, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, तो ग्रामीण प्रशासन एवं राजस्व प्रशासन के घटक और कार्य के बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद ग्राम समाज और विकास में आपको पढ़ना है राजस्व प्रशासन घटक और समारोह। उसके बाद आपको पढ़ना है ग्रामीण विकास के लिए जितनी भी योजनाएं चलाई गई हैं उन सभी के बारे में, जैसे आपका जिला नियोजन मशीनरी, पोस्ट उन्नीस सौ बानवे जिला योजना मशीनरी, पीपुल्स भागीदारी और एनजीओ की भूमिका में सुधार, ये सभी पढ़ना है। उसके बाद भारतीय ग्रामीण समाज प्रकृति और लक्षण, भारतीय समाज के कारक, जनजाति, ग्रामीण शहरी, ग्रामीण शहरी निरंतर, कमजोर वर्गों की समस्याएं, अनुसूचित अनुसूची का आयोजन और अनुसूचित जनजाति के बारे में आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको पढ़ना है ग्रामीण संस्थागत प्रणाली, धार्मिक और सहयोग, इसके बारे में आपको थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। इसके बाद जो ग्राम समाज और विकास है, इसमें आपको पढ़ना है ग्रामीण संस्थागत सिस्टम, उसके बाद ग्रामीण सामाजिकी परिवर्तन, ये सभी भी आपको पढ़ना है। उसके बाद ग्रामीण रोजगार के स्रोत, स्व सहायता समूह के बारे में आपको थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना के बारे में आपको थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसके बाद प्रेजेंट टाइम में जितनी भी ग्राम विकास के लिए योजनाएं चलाई जा रही हैं, यहाँ से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ग्राम तो ग्राम विकास के लिए केंद्र के द्वारा कौन कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आदर्श ग्राम योजना, सहकारी विकास योजना, सूखा विकास योजना, उसके बाद जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, इसके बाद अन्नपूर्णा योजना, अंत्योदय अन्ना योजना, स्वास्थ्य योजना। तो मतलब ग्राम विकास के लिए जितनी भी योजनाएं प्रेजेंट टाइम में चलाई जा रही हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं mid day meal programme, Indira Awas Yojana, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, तो उन सभी योजनाओं के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। इन योजनाओं से प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर बनेंगे।
उसके बाद ग्राम विकास के लिए राज्य सरकार की भी जितनी योजनाएं उनको भी आपको पढ़ना है। यानी ग्राम विकास के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई जा रही हैं उन सभी को आपको पढ़ना है। वहाँ से आपके प्रश्न जरूर एग्जाम में पूछे जाएंगे। जैसे आपके आप देख रहे हैं ग्राम विकास के लिए राज्य सरकार के द्वारा कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही हैं, किसान पेंशन योजना, किसान रथ योजना, अंबेडकर योज-, ऊर्जा कृषि सुधि योजना, आम आदमी बीमा योजना, उसके बाद संजीवनी परिवार योजना, आदर्श नगर योजना, वंदे मातरम योजना, प्रियदर्शनी योजना, शुद्ध पेयजल योजना। तो ये सभी जो ग्राम विकास के लिए योजनाएं चलाई जा रही हैं इन सभी के बारे में भी आपको नॉलेज हो, होनी चाहिए। यहाँ से भी आपके एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो दोस्तों यह वीडियो था लेखपाल भर्ती परीक्षा से रिलेटेड तथा उसके syllabus से रिलेटेड। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.